तो फिर चलो सरे इंकाम टेक्स काड करते हैं तो इनकाम टेक्स में भी बेसिक सेरिया में बाग चीज चल रहा है और बेसिक्स में हम लोग बात कर रहे हैं सरे अब बात करें सरे काफी सेक्षन के उपर बात हो चुका है मतलब सिंपल बात है रोज बताता हूं फिर से बता दे रहाँ सकते कि अगर आपको को individual का income tax देखना है not just individual individual हुएएफ ठीक है सभी का residential status होता है और तो भारत में residents का status क्या है आपका constituency अलग होता है residential status अलग होता है residential status ऐसा concept है कि इसमे foreigner विड रेसीडेंट बन सकता है और उसके उपर भी टैक्स लागू किया जाता है है ना सकते हैं मैंने अप लोगो कुछ कोश्चन घर पर वोमड के तौर पर दिया था अगर आप लोगों ने ट्राइ किया तो अच्छा है अगर नहीं ट्राइ किया तो मैं क्लास में सॉल्व करूंगा ठीक है लेकिन बिफोर डाट कुछ प्रोब तो जैसे कि आप लुगोंने section 6, substitution 1 पढ़ा, आप लुगोंने section 6, substitution 6 पढ़ा, आप लोगोंने किस तरह से resident है या नहीं है उसमे section 6, substitution 1 में, दो conditions में से दोनों conditions में कोई भी एक conditions fulfilled हो जाए, तो हम लोग क्या करते हैं, उसको resident खहला देते हैं, अगर कोई section 6, section 6 में दोनों में से दो conditions fulfill करें तो इसको ROR कहते हैं, अगर नहीं करता है तो ROR कह देते हैं, ठीक है, तो कोई इंसान resident होगा, कोई individual resident होगा, non-resident होगा, ROR होगा, ROR होगा, यह सब बहुत important part है और जो आप लोग already सीख चुके हो, और काफी सारा questions भी regarding that आप लोगोंने कर चुके हो, लेकिन कुछ questions मैं अभी अब लोगो homework के लिए भी दिया था, लेकिन कुछ provisions आपको अभी भी लिखाना बाकी है, तो पहले मैं क्या करूंगा, आपको वो provisions बता देता ह आज के class में, फिर next class में जो भी homework अगर आप लोगों ने try नहीं किया, तो please must go through and एक बार ज़रूर परने का कोशिश कीजिए, लोगी मैं next class में आप लोगों को वो भी homework बताऊंगा, यह था सर, screen share है कि नहीं, प्लीज एक बार मुझे बताएगा, यह सर, जैसे अगर आप यहां पर थोड़ा सा नजर डाले, तो आपको क्या दिखाए दे रहा है सर, यह income test का, काफी important एक concept है, सर यह question देखो, मैं question अभी discuss नहीं करूँगा, मैं पहले आपको provisions discuss करूँगा, फिर question पर आउँगा, लेकिन अगर आप question के तरफ थोड़ा ध्यान दे, question क्या बता रहा है सर, Mr. Anand, दिख रहा है सर question, प्लीज मुझे एक बर बताएगे, Mr. Anand का question आप लोगो दिखाई दे रहा है, यह सरन्नो, अलो, के लिए दाखाज अच्छे, प्लाश्नी, मीर, कुसी का आवाज नहीं आ रहा है, सर, अब लोगो question दिखाई दे रहा है, परपिता, है दादा, ओके सर, यह सर, तो जस्ट देखिए Mr. Anand का question समें क्या बताता है, अगर आप question के अंदर देखे तो Mr. Anand कहीं बाहर जा रहा है सर, इंडियन सिटिजन है, पर वो बाहर जा रहा है, यह सर, नो, देखो न, Mr. Anand is an Indian citizen, and a member of a crew of a Singapore bound Indian ship, Singapore bound Indian ship, उसका क्या है, वो crew member है, मत्तब जहाज का, जो crew member होते हैं, उनको crew बोलते हैं ने साथ, तो वो Mr. Anand है, वो भारत की city दें तो है, पर वो Singapore crew member की हिसाब से, Singapore की तरफ जा रहा है सर, इधर है Singapore, पता है आप लोग को Singapore कि इधर है, सिंगापूर तो नाम है Singapore, कहा है Singapore, यह देखो सर, यह हमारा कलकत्ता, और यहां पर ship में बैठके, कोई Mr. Anand है, जो जा रहा है, कहां? कहां सर, Singapore, तो कोई बाहरा, इंडिया का इंसान, कोई इंडिया का इंडिविजुल, जब जहाज करके, crew member बनके, जहाज में crew member बनके, नॉन्मल जहाज में चड़ने से नहीं सर, crew member बनके अगर जहाज में चड़ता है, तो उसका एक अगलर कॉंसेप्ट है, बाउंड इंडियन सीव, इंगेज इंडिया जो पैसेंजर्स इन इंटरनाशनल ट्राफिक, डिपर्टिंग फ्रम चिन्नाई, वह अच्छा, कोलकाता से नहीं, सॉरी सर, चिन्नाई से बन रहा है, यह जो जहाज है, यह कोलकाता से नहीं, सिंगापूर जा रहे है, चिन्नाई से, अरे वाह, ठीक है, सॉरी, मैं कोलकाता दिखा दिया था, यह चिन्नाई से छोड़ा, और चन्नाई से बैटे पैटे वह पौँच गया यह A Sitting वह गया क्या है कि यह रहा से थोड़ा सा नीची आना पड़े को पॉंच गया सिंगापूर से ठीक है अब इस मेंबर इंटरनाशनल शिप में जब कोई क्रू मेंबर बनके बाहर इंडिया चोड़के जाते हैं तो इनका भी एक चार साल में भारत में पिछले चार साल में इन्होंने कितना दिन रहा तर भारत में पिछले चार साल में कितना दिन रहा सर चार सो दिन क्या 400 days मतब preceding previous year है 21-22 preceding previous year से पहले 21-22 से पहले 21-22 और उससे पहले 400 दीन हो इंडिया में रहा है ठीक है तो ये है इनका इंडिया में रहने का हिसाब कितब और वो चिनने छोड़के क्रू मिंबर के हिसाब से कहा जा रहा है सिंगपोल जा रहा है स्नियाशिष गुद मॉर्णिंग गुद मॉर्णिंग सर गुद मॉर्णिंग सर गुद मॉर्णिंग तो सब अभी देखना है कि जब कोई क्रू मेंबर बनके जब कोई जाहाज का क्रू मेंबर बनके यह जाहाज है जिसका कोज़ें को सॉल्प करने के देखते हैं कि यह दंदा अगर इंडिया छोड़के सिंगापूर जा रहा है तो इनका स्टेटस क्या हो सकता है ठीक है और पीता कोश्चन समझ में आ यहां बोल कि क्या कोश्चन समझ में आप लोग को कि बताई यह सर कि यह सर्ट तो फिर ऐसे कोश्चन का जवाब कैसे देना है उसको देने से पहले क्या आपको एक बार प्रॉविशन जानने ही लेना चाहिए बिल्कुल जान लेना चाहिए तो चलो सर्थ पहले काम करते हैं आप प्रॉविशन लिखे उसके बाद मैं आपको पोश्चन कराता हूं लिखिये सर्थ कि इंकम टैक्स रेशिदेंशिल स्टेटस थर्ड लेक्चर अज थर्ड लेक्चर है ना जाँ ठीक है तो लिखिये गा प्लीज लिखिये गा फिर मैं यह कोश्चन अभी करा हूं बसंगा पूर्वाला कोश्चन सब्धेंशिल स्टेट लेक्चर है तरीह लेक्चर हम eldविखिये गाँ मिझसанс करे क्या गर्डवाला करे गाण मैं वे लिखिये, क्गीबटबा़ाएं ठीक्चर मैं वेखिये क्पारोप्क है, कि अगर कोई इंडिया का रेसिडेंट होना चाहता है तो उसको इंडिया में प्रिविएस येर में 182 या फिर उसके पिछले चार साल में 365 दिन भारत पे रहना होता है दोनों में से कोई भी एक रूल फुल्फिल होता है तब हम उसको इंडिया का रेसिडेंट कहलाते हैं लेकिन आपको आगे कुछ ऐसे कहानी बताने जा रहा हूं जिसमें 60 डेस के जगा 182 दिन काउंट करना पड़ता है पिछिया क्या वस्टेक्टक रेसिडेंट in the following situation the 60 days of condition WE condition we the condition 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 of section 6 of section 1 will be substituted by कितना सब्स्टिटुटेट बाई 182 देज ठीक है सब्स्टिटुटेट होके 112 दिन में सेफ्ट हो जाएगा 60 दिन का रूल नहीं रहेगा ठीक है इंदी फॉल्विंग सिटीशिएशन दिस्टी देज बी सारी मैं दो बाई 60 देज दिन दिया 60 days of conditions B will be substitute by 182 days और इसको क्या कहते है जानते हो सर इसको कहते है first proviso of section 6 subsection 1 section 6 subsection 1 का first proviso कहा जाता है proviso ठीक है तो यहां पर होता क्या है सर सर यहां पर यह होता है कि अगर an Indian citizen लिखिए an Indian citizen leaves India for the for the purpose of employment अगर कोई भारत का citizen employment के लिए भारत छोड़के जा रहे हैं तो उनके लिए पिछला साल में 60 दिन का कोई provisions apply नहीं होगा एक सो बिरासी दिन देखा जाएगा Indian citizen leaves India for the purpose of employment ऐसे लोगों के लिए 60 दिन replace हो जाता है दूसरा Indian citizen लीब्स इंडिया इंडियान शिप जो मैंने अभी आपको कोईशन भी रिखाया जो मैंने अभी आपको कोईशन भी रिखाया हां सर आई होप दिखाया आपको मिस्टर आनन जो है इंडियान शिटेशन है और मेंबर अपको क्रूव आपे सिंगापूर बाउंड इंडियान शिप इंगे जिन कैरे जो पैसेंजर इंडियान ट्राफिक डिपार्टिंग फ्रम चिन्नाई पोर्ट आप जून 2021 ठीक है और डिटेल्स आपको बता दी और खूच रहें कि आपला पांट आगें बॉंडियान इंडिया ट्रूमेंबर अपिंडियंशिट व्यान इल समझे माया रहें नाशिष चलिटीर्स नंटियो जान इंडियन जाटियू सब्स्क्राइड थीजर्टीजेजें अर परशन अव कि इंडियन ओरीजम इंडियन एप gray ओर वमें पर से में टेश्य गर ब्हारत के लिएशिए गर वह ममाने ये आउट साइड इंडिया फार्सक्री है फारत के बाहर रहते है को ही नौर्मल ए से एघ्लप कि कम टू इंडिया ऊटसाइड इंडिया के अच एक फॉरे विजिट कॉंट इंडिया पर बिजिट है तो इन्हें भी इस कैटेगरी में शामिल किया जाता है इंडियन सिदिजन परसन आफ इंडियन ओरीजीन सर अब यहां पर एक सवाल उठता है क्या है सर इंडियन ओरीजीन क्या होता है कि आप लोग मुझे बता सकते हैं इंडियन और जिनका जीन भारत से हैं इसका मतलब क्या इसमें एक स्पेशल बात आपको जरूर यह दूर जाना जाओ भारत का जीन मृता है क्या बंगरफ और पाकिस्तान है नहीं है आपको और बस आपको इतना पूछ रहूं कि पाकिस्तान भारत का हिस्टा है यह सण सब्सक्राइब सब्सक्राइब पड़ेगा 47 में जाना पड़ेगा 1947 में यह भारत का हिस्सा हुआ गड़ता था लेकिन जात पाथ के नाम पे मार पेट करके दंगा करके जो भी करके दो देश अलग हो गया पहले एक ही हुआ था पाकिस्तान फिर पाकिस्तान से बांगलादेश आज़ा दिलिया और फिर से अंदर होता था अब ऐसा कोई इन्जान जो पाकिस्तान में पैदा हुआ था से फर एक्जांपल कराची में या धाका में तर मैं कब का बात कर रहा हूं 47 का बात कर रहा हूं और वह उन दिनों भारत का पाड़ था धाका कराची यह सब धाका बंगलादेश का बड़ा सहर है अब कोई कि धाका में कोई जन्मा कराची में कोई जन्मा लेकिन 47 से पहले और वो भारत भाग होने के बाद वो अपने आपको भारतिय डिकलियर करता है और वो भारत के बाहर रहते हैं लेकिन वो कभी-कभी भारत विजिट करने आज के भारत में आते हैं पाकिस्तान मांगला दिशनी आज के भारत में आते हैं तो क्या इन्हें भी इंडियन ओरीजिन कहा जाएगा बात कुछ समझ भाए है सर बात बोलो इंडियन का मतलब समझ है सर मतलब कोई अगर 47 से पहले भारत के बाहर भी उनका जनम हुआ है भारत में जनम हुआ है मतलब तब का भारत बर्ष पागिस्तान मांगलादिस जो पार्ट है सर ठीक है यह मैप ओपन करने के प्रटान में कि अब बीच में आ जाते हैं और हटता नहीं क्यों है ऐसा अब तानी अचलो हटेगा तो अपने मर्जी से अब बात ही है सर इंडियन ओरिजिन होना इस तरह से होता तो यह लोग अगर भारत के बाहर रहते हैं और कभी-कभी भारत में आते हैं तो इनके लिए सब्सक्राइब है तो चलो सब्सक्राइब और को सॉल्व करते हैं कि अधिक है और पिता का यह आवाज आ रहा है बागी लोह का नहीं आ रहा है कि अधिक को सब्सक्राइब अधिक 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 अधि टेक्स ओफिसर बाई गवर्मेंट ऑफ जिंबाबोई जनते हो सर आफ्रीका में है ना तेक है मैं ऐसे ही रेंडमली उठा जिंबाबोई पर नाम सुनें की नाम नहीं सुना जिंबाबोई का फिर बुलेगा सर्फ क्या देश बता दिया सभी नाम ही नहीं सुना जिंबाबव एका टैक्स ओफिसर के तौर पे किसी को नौकरी मिला जो कौन है भारत का सिटिजन है पर वो भारत छोड़के जार ऐसा लिए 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 लिएस आप 27th of September 2020 27th of September 2020 for joining for joining the job job join करने के लिए 27 September 2020 को भारत छोड़ा ठीक है 27 को भारत छोड़ा और भारत छोड़के कहां जा रहे हैं साँ भारत छोड़के जिम्बा कोई जा रहे हैं ठीक है ना यहां तक बात क्लियर हैं बोलो और पीता नाचीश बारत समझ मेरे साँ अगे साँ Mr. Z Mr. Z came to India for 181 days during previous year अच्छा यह सेप्टेंबर 2020 जो है यह कौंसे डिट के अंदर आता है तो कौंसे यार के अंदर आता है कि सेप्टेंबर 2020 कौंसे डिट के रहे हैं 2020 2020 पॉर्ट इसस्ट्विट स्ट्वा था अप्रिल 20 में 2021 का पार्ट सह 1922 कि डिट वेटी 20 सेप्टेंबर 2020 मतलब फर्स्ट अप्रिल 2020 से स्ट्वा था 31st March 2021 में खतम होगा हाँ sir 1929, it's a part of 2021 yes na yes sir Mr. Z came to India for 18 181 days during previous year 21 22 next year अब आपको पूछा जा रहा है calculate residential status of Mr. Z for previous year 2021 as well 21-22 this is the question अगर ये बात समझ में आए तो अभी solution के तरफ बढ़ना पड़ेगा बोलो sir question समझ में आया Mr. Z Mr. Z job लेके जा जा रहा है जिंबा जा रहा है इसलिए जिंबा पड़े लिया Z से जिंबा पड़े याद आ गया बोलो अगर बोलो सब पोश्चन समझ में आ गया ठीक है यह रहा जिंबा पड़े कहां गया जिंबा पड़े आफरीका में है Mr. Z इंडिया से कहां जा रहा है जिंबा पड़े जा रहा है यह रहा थीक है बहत यह खुबसरत देश है लेकिन बहुत ज़्यादा पौलिटीकली प्राब्लिन में है आजकर पेशली 9 जाद्पात मतलब यहां पर धरम को लेके प्राब्लम नहीं है यहां पर कलर को लेके प्रॉब्लम है साधा काला लाक औनवाइट इशो बहुत जादा है की को नों भी बहुत ज़़्यादा खराब हो चुका ही रिसेंट ट्रेंड है व्लैक एअग अध्यूवूथ भॉस्तर है एक जमाने वे क्रिक्ट में बहुत नाम था प्ड़ा यह कोई बात नहीं पर कंट्री बहुत ही सुंदर है कि अंदर इतना सुंदर सब आपका अफ्रिकन साफर ही होता है मैं आपको क्या बता हूं कभी अगर आप लोग जाते हो न आपको पता चलेगा बहुत अच्छा नैशनल पार्क बहुत सारा है हरारे स्पोर्टिंग क्लाप बहुत सुंदर है ठीक है सर अब जिंबा गुमने तो नहीं जाना है जाओ कि घूमने चलो सर आपको हरारे से दो मिनिट घूम के लिए यह हरारे हरारे स्पोर्टिंग क्लाब में क्रिकेट होता है बहुत सुंदर जगा है देख पारे सर मैं बोला ना नैशरली बहुत ही इस लिए बोला बहुत ही सुंदर जगा गरम जगा है अब्यस्ली ट्रॉपिकल वेटर है ठीक है अब जेबरा वगेरा सब देखने को बनता है जिंबाबुए लिए साइंस न्यूजियम क्या नहीं है बहुत सुंदर जगा है सर ब्यूटिफूल नेचर वाइस ब्यूटिफ सर वापस आ जाते हैं तो फिर अभी किदर जाना है अभी हम लोग कैल्कुलेट करेंगे कि 2021 और 2021-22 में मिस्टर जेड जो जिंबाबुए में नौकरी लेके गया था टैक्सेशन ऑफिसर का उनका रेसिदेंचियल स्टेटस बढ़िया है सब्सक्राइब चलो अंसर देना है मैंने आपको क्या बताया मैंने आपको बताया ना प्राविस ओप सेक्शन सीख सब्सेक्शन वान मतलब यह तीन तरह का लोग जो भारत छोड़के भारत के बाहर जाते हैं इंडियन सिटिजन लीप इंडिया फॉदी पॉर्पलस आप एंप्लोइमेंट जैसे कि हमारे केस में मिस्टर जेड जो जिंबावोई जा रहे हैं दूसरा इंडियन सिटिजन लीप इंडिया आज एक क्रू मेंबर ऑफ इंडियन सीप जैसे कि एक कोशन अभी करने वाले हैं सर्थ सिंगापूर का शीप का जो कोशन में होमोग भी दिया था ठीक है और ऐ प्रविश्वाब सेक्षण सेक्ष्षण सेक्षण वाँ उसमें 60 देज को रिपलेश करके 182 दिन को काउंड गया जाता है 60 देज का प्रविश्ण को इग्णोर किया जाता है ठीक है तो यहां पर यहां पर क्या बोला जा रहा है तो 60 & 365 पर रूल एपलाई नहीं होगा consumer section 6 subsection 1 an individual is treated as resident is treated as रेसिदेंट इन इंडिया को इंडिविजुल को तभी इंडिया में रेसिदेंट वानते हैं रेसिदेंट इन इंडिया इफ ही और सी साथिस्पाइ एनी वन कंदिशन और टू कंदिशन आउड अफटू कंदिशन दोनों कंदिशन क्या है सर कौन बताएगा मुझे दोनों कंदिशन क्या है फिजिकली फिजिकली क्या फिजिकली प्रिजिकली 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 है 21 22 ठीक है पॉइंट भी क्या है वो भी देख रहे हैं और भी क्या है प्रेजेंट इन इंडिया पॉर 60 देख ये रूल बता रहा हूं मैं आपको सेक्शन 6 सब्सक्राशन वान का दूरिंग प्रिविज यर जैसे कि हमारे एक्जाम्पल में 21-22 और 365 देज इन इमेडियेट फॉर प्रिबियस यह इन इमेडियेट फॉर प्रिबियस यह ठीक है यह रूल है अब इस केस में क्या होता है हमारा जो करेंट केसमां क्या होता है यह तो इंडियन सिटिसेन भारत में भारत से जोब लेके जिमा में जा रहे बहुना है फॉरेगे इसकी लिए क्या वोता है सर डाग अध्य हग्यां कर दिल फ्रस्ट प्रॉबिस हो यंज कश्द सबसेक्शन से 1st Pravishab section 6, subsection 1, the 60 days of condition B will be substituted by 182 देज साथ दीन 182 दीन में बदल जाते हैं कब कब होता है पहला होता है इन आवर केस इंडियन सिटिजन लिब्स इंडिया इंडियन सिटिजन लिब्स इंडिया फॉर इंडियमेंट पर्पस बाकी दो दो पॉइंट आप लोगो पता है प्लीज लीज लीज एगा ठीक है एक में आपका जहाज का मेंबर और दीसरे में इंडियन ओरिजिन टीक है क्रू मेंबर मैं इसे लिखता हूँ शॉट में आप लोग पूरा लिख लीजिए गा मैं अल्रेटी लिखा के रखा ना इसलिए बोल रहा हूं तब इसको कॉपी पेस्ट कर देना यह बी और सी पॉइंट को टीक है क्रू मेंबर का पॉइंड और इंडियन ओरिजिन का क्योंकि हमारे इस केस में सिर्फ यह दो पॉइंट यह पॉइंट फुल्फिल कर रहा है इंडियन से लिफ इंडिया फॉर दी पॉर्पॉस अब एंप्लॉयमेंट तो इनके लिए हमें डेट का कैलकुलेशन अभी करना पड़ेगा तो डेट का क्या कै हम बताइए है हमारे पास्ट दो परिवियस कि अ ह्रेबğinर 10 है 2021 कि अधन प्रिवेश कूछ है तो पहले में 2021 नीपर हो हुआ 2021 में कब इंडिया छोड़ के जा रहे है प्लीज टेल में मिस्टेड जेट जिंबा वह तब जारह है कि 27th of September 2020 Hello I hope कि आप लोग समझ पारें सब कोई डाउट हो तो पूछिएगा किसी का आवाज नहीं आ रहे हैं हो सके तो हाँ ना बताईएगा रॉष्णी नील कि सभी को पूछ रहा हूं 27 September 2020 को इंडिया चोड़ रहा है वो ठीक है सब है तो सर हमारे लिए 2021 कब स्टार्ट होता है एप्रिल मेज जून जुलाई ऑगस्ट सेप्टेमबर ओक्तवर नवेंबर डिसेंबर जैनवरी फेबरुर्वरी मार्च इस वाट डेट अम राइट सर लेकिन वह इंडिया चोड़के कब जा रहे है सेप्टेमबर को सेप्टेमबर को इंडिया चोड़के जा रहे है और एक टोटल का करम लिग रहे है सेप्टेमबर का कितना तारीक हो 27 तो 27 तो सेप्टेमबर सेप्टेमबर में कितना दिन इंडिया में है यह तो बता दो इससे पहले आप लोग ऐसे कोशन करते तो जिसमें इंडिया आता है यह इंडिया छोड़के जा रहे है तो 27 सेप्टेमबर इंडिया चोड़ रहते हैं सेप्टेमबर में कितना दिन इंडिया में है कि बोलो कि इंडिया चोड़ रहा है तो 27 तरीक तक है तो जिस दिन जा रहे है उसको काउंट करना है न कि 27 डेज इंडिया में है कि यस और नो कि यह से अच्छा 27 से पहले से पहले वो भारत में था मिस्टर जेट जिंबागोई जाने से पहले भारत में तो तो अगस्ट में 31 डेस था जुलाई में 31 डेस था जून में 30 डेस था मार्च में में 31 डेस था एप्रिल में 30 डेस था 30 31 30 31 31 27 तो बोलो 2021 में कितना दिन भारत में रहा है टोटल अरके बताईएगा यह सब भारत में रहा नहीं 180 तो बोलो 2021 में यह बारत रशिदेंट बन रहे है की नहीं बन रहा है जैंद नो सैर यह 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 1-80 टू डेस था कभ शॉन्हा बन यह 182 डेस था पब 1 इंडियन सिटिजन है भारत चोड़के जा रहे जॉब की लिए एंडियन सिटिजन लीप इंडिया फॉदी पर्पोस अब एंप्लोइमेंट अड़ ऐसे किसमें 60 दिन नहीं रहता साथ टीन्सों पर्यसेट का रूल नहीं रहता आपको 182 दिन इंडिया में रहना होगा प्रेपियस हें जिसका उसका कितना हो रहा है to satisfy the condition of section 6 subsection 1 the Mr. X fails to satisfy the condition under section 6 subsection 1 that is the special was 180 days instead of 182 days okay what is the 180 days during the PY PY 2021 21 okay as India as Indian lives as Indian citizen lives for employment okay so Mr. X Mr. Z non-resident citizen citizen non-resident बन गया है क्या कमाल है provision का ठीक सर अब बाकी और भी एक सवाल था दो सवाल यहां पर पूछा गया है 3014 में क्या होगा सडी 2021 में क्या होगा 2122 में क्या होगा 2021 में क्या होगा 2122 में क्या होगा 2122 में क्या होगा 2122 में भी क्या होगा वो भी देख लेते हैं अबलिक लिजेगा 60 देज विल बी बीजिए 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 देजिए जेजिए जेजिए इंडियन सिटिजन जेट एक इंडियन सिटिजन रिसाइड इन का रहता है 21-22 में वो काहां रहता है बताओ ना 21-22 में भारत में है क्या 20-21 में जो चला गया सेप्टेमबर को वो अब जिंबा पोह में है हो सकता हराने में है ज़ंड़ें को जाके दूड़ेंका तो मेलेगा पता नहीं यह से चाहिए इतना बडा देश में कहां है हरारे में हो सकता है हरारे उसका बहुत ही बड़ा सहर है हरारेगदर्स ठीक है कॉंसेट इस डाट की कि अगर वो जिंबाबोय में है तो फिर वो भारत में तो नहीं है तो 60 days of will be substituted by 182 days and Z and Indian citizen reside in Zimbabwe ठीक है resides in Zimbabwe come to India for 181 days for the previous year 21-22 for the previous year 21-22 तो क्या वो resident कहलाएगा 21-22 में बोलो सर बोलो 21-22 में क्या वो resident कहलाएगा विकाज वो इंडिया में आया तो था बट 181 दिन के लिए आया था 181 days के लिए तो क्या हम Mr. Z को इंडिया का resident बोलेंगे किस बाइस में हलो और पिता रोश्नी बोलो नील रिशाब कुछ तो बोलो सर था सब्सक्राइब अधिन कर पाया न एक सो बिरासी दीन रहना था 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 दिन का रूल तो फॉलो नहीं होगा एक सो बिरासी दीन तो उसको रहने है इंडिया में पर रोट 181 दिन रहे के चला जाता है तो भी रेसिदेंट कैसे गहलाएंगे तो ही बोलेंगे, ही फिल्स तुसाटिस्पाई ही फिल्स तुसाटिस्पाई पंदिशन अफ सेक्शन 6 अब सेक्शन 1 सो Mr. Z is a non-resident Mr. Z is a non-resident for the previous year 21 22 बोलो सर, बोलो आप लोगा हाँ ना मेरे लिए किम्थी है समझ में आया ये सर नो ये सर एड़ा ओके सर तो ये होता है प्रॉबी सो सेक्शन 6 सब्सेशन 1 का exceptional points पर सब पर नहीं लगता किसी किसी पर लगता है ठीक है तो वो किसी किसी कौन है ठीक है वो किसी किसी में कौन कौन आता है वो मैं आपको बताया ठीक है किसी किसी पर लगता है पर ये किसी किसी पर कौन कौन आता है वो मैंने आपको बता है ठीक है तो एक कोशन आपको मैंने घर पे दिया था करने के लिए चलो इसका जवाब भी ढूंड लेते हैं यह वाला कोशन था मिश्टर आनंद जी का जो क्रूब मिंबर के तौर पे सिंगापूर बाउंड इंडियन शीप में कैरेज पैसेंजर के लिए इंटरनाशनल ट्राफिक डिपार्डिंग काउं चिन्नाई 6 जून 2021 को निकला था प्रम दी फॉल्विंग डिटेल्स अब दी प्रिविए से ट्विए से पहले चार सो दीन भारत में रहा है वो कोशन कुछ सिमिलर टाइप का नहीं लग रहा है हां क्रू मेंबर के तौर पे तो क्या जवाब होना चाहिए इसका यह पर और भी कुछ पथ पतिकुलर में इनाई। ले कलू सर दैखलो सा डेट इटे ईंटे ईंटीमेस इस्टछ चर्ट अदिएकत इन रस्ट अनिटुंस इस्च सिब्द धिएरख इस्ट बॉली नहीं many देट, कंथिव्य नहीं प्रिजिए, बॉली दिट पनिर. थी कहा है मैं आपको समझा देता हूं कि क्याए फेला कि सीधी जून तो 9 इसम्बर में क्या देफ्रेंस है वह भी आपको सुमझ में जाएगा सर इसका अनलेशिस देख लेक लगते है सुलुपा ते किशन देख है त्र एफ इन केस अभी अभी आपको पता है कि अगर वो इंडिया में 182 दीन से ज़्यादा प्रिपियस एर में रहा है तभी हम उसको जो रेसिडेंट मानेंगे साट दिन का रूल यहां फॉलो नहीं होता कि 60 एंड 365 का जो जुगल बंदी है यह नहीं लगेगा क्योंकि वह लगता तो आराम से फुल्फिल हो जाएगा तो इसलिए सिर्फ 111 दिन का ही रूल फुल्फिल होना से अब जो वह जाए जो शिप है इस यह जो जिए लिजम नंएस जुट सी इ सब्सक्रागे सुट्ट पारी ये मिंधिड नाइस्ट वह जो जुट्यू फिल लाइशिब 2021 विंग्ट जेट जे इंट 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 इन इस्ट इंट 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 इंड इंड़ जेड़्य को तर वों इंडिया चोड़ रहे जून को जून महीना कितने दिन का होता है? 31 डेस का क्या? चै 30 डेस का? बोले सर्थ चै 30 30 30 से 6 सटाव तो कितना होता है? 24 लेकिन जिस दिन जा रहे उसको चलेंग है ना? 25 डेस जून में अरे समझे मागे है ना? जुलाई में 31 ऑगस्ट में 31 सेप्टेंबर में 30 ऑक्टोबर में 31 नवेंबर में 30 डिसेंबर में वापस ठीक है? 9 कितना दिन होता है? अब यह पूरा पीरियद है 117 सी दिन का होता है पीरियद बीगिन हुआ तो 6 जून से और खतम हो रहे है 9 डिसेंबर को एंडिंग ऑन 9 डिसेंबर तो कुल मिला के 117 सी दिन उसका होता है अब टू बी एक्स्कूलिट फांडी पीरियद ऑफिस टे इन इंडिया इसको भारत में स्टे से हटाना पड़ेगा कंसिक्वेंटली मिस्टर आनन्द पीरियद ऑग स्टे इसके बारे में बात है ठीक है इसमें सिस्टेम ऐसा हो गया कि वह भारत में कितना दिन रहा है इसका काउंटिंग क्या होगा इसका पीरियड जून से 9 डिसंबर के बीच का है और इसी डेट के अंदर जहां आना जाना कर सकता है क्रियों मेंबर की साफ से अब वही खेल है कि मिस्टर आनन्द का इंडिया का जो पीरियड रहने का वह 365 दिन से यह जो 187 दिन का पीरियड था इसको लेस कर दो तो आपको 21-22 में 188 दिन दिखेगा सिंस इस पीरियड आप स्टे इन इंडिया डूरिंग एक इस बिरासी से कम है तो एक इस बाइस में भारत का नॉन मेसिडेंट कहलाएगा ऐसे स्पेंटेर बाइस देशनी साफ से इतनी सी बात है थोड़ा से हटके था क्योंकि यहां पर यह जो चालू होते 6 जुन पो यह आपका 9 दिसंबर तक रहा है तो यह 6 जुन से 9 दिसंबर का पीरियड है इसमें उसको भारत का पार्ट नहीं माना जाएगा तो तोटल 365 से बाकी जो पीरियड रहा मतब़े 177 दिन का पीरियड को लेस कर दो 178 दिन होता है 178 दिन भारत का माना जाएगा 212 लेकिन 22 में आपको कम से कम भारत का सिटिजिजन होने के लिए 182 दिन होना पड़ेगा अब सेक्शन 6 अब सेक्शन 1 फुल फिल नहीं हो रहे है न तो नहीं मानेगी हो जाएगा अरे बोलो समझ में आया की नहीं आया की नहीं हाया हलो कि ये से नील रॉष्णी आप सभी को समझ माया स्नेयसी रिशाव बोलो कि ये सब्सक्राइब सवाल था इसी तरह से आपको और भी कोश्यंस पर घर पर करने के लिए अल्रेडी दिया अब वो सब कोश्यंस को भी घर पर आप लोग ट्राइज जरूर करें से अभी मैं आप लोगो थोड़ा सा अलग कोश्यंग मनें के जरूर यह कोश्यंग यहाप पर था हीम भाला यह बीक का जो कोश्यंस है ने क्सक्रास में जरूर देखूंगा आप लोगों उस एक्वा अंसर में जरूर उमेद करता हूं कानडेट ली-अंक होश्य लिया and all the policy decision taken there by Mr. E. लिकरता अब दी हुआ हिंदू अंडिवेड़ेड़ फैमिली मैं basic class में समझा क्या है हिंदू अंडिवेड़ेड़ फैमिली होता है अब हिंदू अंडिवेड़ेड़ फैमिली में क्या होता है सा जॉइंट फैमिली बिजनस हिंदू सीख जैन ठीक है इन इनका जो हिंदू फैमिली मतलब जो जॉइंट फैमिली है इनको हूफ के काटेगरी में रखा जाता है जैसे एंड संग्रेंड संग्रेंड दॉटर्टर्स टाइप का इसमें जो करता या head of the family होता है इनके रेशिदेंशिल स्टेटस से ही पुरा बिजनस का रसिदेंशिल सेटेस देखा जाता है तो मिश्टर इट करता है हुआ का जो बॉंड है कहां हुआ है कलकत्ता में कलकत्ता में बॉंड है बढ़िया है वस बॉंड इन कलकत्ता विजिट इंडिया दूरिं प्रिवेस एर 21-21 अफ्टर 15 सब्सक्राइब करने के लिए बोल रहा है यह तो समझ में रहा है बट क्या एच वेफ के लिए स्पेशल बात होता है तो तो क्यों आपको एच्वेव का special बात बता जाए चलो सर एक कोशन करते हैं और मैं आपको स्पेशल बात बताता हूं और फिर जाकि यह special कोशन को भी कर लेंगे क्या बोलते हूं बोलो बात पल्ले पढ़ रहा है ना सर पढ़ना भी चाहिए भी तो पहले मैं आपको कुछ कॉंसेट लिखाता हूं कुछ कोशन के थुरू से ही आपको कुछ कॉंसेट बताता हूं उसके बाद आप लोग इसका जवाब दीजिएगा वोशेन नमबर फॉर आपको मैंने दिया था तो चलिए मेरे साथ साथ मेरे साथ चलना क्या कोशन है तो एक ज्वाइन फैमिली बिजनेस बनाते हैं जो वीदा रहेगा अच्छा ज्वाइन बिजनेस कैसे समझ में आता है हाँ सर जैसे बारो ऐख ओसर औन सूंस अंसन्स ज्रांटस औंड़多स ग्रांड़ंट यसे डिख्था है इंशन्स एंशन्स मिस्टर जेड कोई मिस्टर जेड ही करता है यह जो जेड है यह करता है करता हो फेच वेफ Hindu undivided family Jai and Sikh this kinds of religion wise अलग religious concept में जीते हैं तसे अलग कुछ नहीं है बट थोड़ा सा practicing अलग है ठीक है इसलाम को क्यों नहीं मिला इसलाम इंडिया का concept नहीं है भारत में बहुत जादे लोग इसलाम followers भी रहते हैं तो उनका भी परसनल लौग का कुछ नियम कानुन है उनको रेस्पेक्ट देखते हुए संपिदान ने हुएफ के अंदर इसलामी concept को इंडिट नहीं किया बस अहीं अंतर है जेड एंसंस मिस्टर जेड इस करता आप हुएफ नॉर्मली रिसाइट इन युए से बहुत बार हम लोग सोचते हैं भारत मतलब 47 के बाद का भारत यह सोच हमेना तोड़ा सा गड़बर कर देता है सबको लोग को लगता है कि भारत मतलब 47 का भारत नहीं है भारत का कलचर भारत का concept भारत का जीने रहने का तरीका यह 47 से नहीं यह तो सदियों से एं ठीक है तो इनका को इगनोर करना मतलब मुश्किल बढ़ जाएगा अब अपने आपको इतना चोटा ना समझे कि हम लोग 75 साल मतलब ऐसा लगता है कभी-कभी कि 47 से 2022 जेतना हुआ है भारत का एक साइद उतना ही है गलत सोच है नहीं है इतना पुराना देश जहां जाओगे मिट्टी को दोगे कुछ भी देखोगे पांच हजाओ देश हजाओ साल पूरा ना जो जिसका कहानी है उसका उमर एगर कोई 75 साल सी 70 साल बताता है चिंता तो पड़ जाता है सर यह सोच चेंज गरमन से हो ठीक है तो जेड एंसन मिस्टर जेड़ी से करता हो पेच्वें नॉर्मली रिसाइड यह से काल्कुलेक्वेंश रचल्च यह स्चेड जेडिएचन जेड़ लिफ थेडिशन फिवेंशन दूर्व Olympics १्यो अवें गल्यू उफ नो मैं आपको कुछ situation बताता हूं और उस situations में क्या करना है वो हमें जवाब के तरपे देना है situation a Mr. Z come to India अची रिजाइड कहां कर दिया हम रिजाइड है से नहीं जिंबाबोई कर दो आजिंबाबोई का दिन मैं सब जगा में जिंबाबोई उसक्रणा हूं जिंबाबोई ठीक है मिस्टर जिंबावों में रहते हैं नॉर्मली वही पर रहे के काम करते हैं नॉर्मली डिसाइट इन जिंबावों कैल्कुले देशिंटी से सेटस ओवें इच वें फॉल्विए सिचुएशन मिस्टर मिस्टर जेट कम तो इंडिया और हंड्रेड देज एवरी यह कि सेंस एक सेंड बता देता हूं कब से आ रहा है इस्टर जेट कम तु इंडिया फॉर हंडेड डिस एवरी यह तेंस 2009 टिए ठीक है 2010-11 गर्भव 2010-11 गर्भव 2010-2011 से वो भारत से हर साल आता है 100 देज एवरी यह 0.ione T. Mr. X sorry, Z come to India for 110 days every year since 2010-11 and since and point C, Mr. Z came to India for 50 days every year in the last four years. in the last four years and before that before that 200 days every year 200 days every year I have written a letter please tell me a little bit hello if you have written a letter please tell me a letter अब लोग किसी का आवाज नहीं आ रहे है रॉष्णी और पीटा था यह सब्सक्राइब करने के लिए इसका प्रॉबिशन जानना जरूरी है तर एस पर सेक्शन 6 सबसेक्शन 2 हुआ फेस त्रॉटे इस रसे ड्रॉट्ट्टय। नहीं यह सब्सक्राइब लुआ और को फ्युक्ता, बट्डमी तॉबा बर्ट्ली तॉब्टित विश्ट फ़ ओे हैं चरव भूद टॉब्री खॉआ चॉआ पर्टली dजुट्ट्ट दॉट्ट्ट्ट्य। इन इंडिया तो अगर हुए का कंट्रोलिंग होली और पार्टली इंडिया से होता है एस पर सेक्शन 6 सबसेक्शन 2 हुए पिस्टेट इस रिसेडेंट इफ इस कंट्रोल एंड मेनेजम्ट अभी फोल्ड और पार्टली इन इंडिया है तो वो रेसिडेंट कहलाएगा कौन हुए है अब सिटूइशन एफ को रेसिडेंट होने के लिए उसका कंट्रोलिंग होली और पार्टली इंडिया में होना चाहिए तो हमारे एग्जाम्पल में सिटूइशन ए में क्या था हंडेड देज एवरी यर सिस्टूजन टेंट इलेवन ठीक है है तो हमें 21-22 में रेसिडेंशल सेड़ सब्सक्राइब करना है तो इंदी गिवन प्रॉब्लम सिटूइशन में या देना सब्सक्राइब सिटूइशन यह था यह था यह था मिस्टर जेट कम टू इंडिया फॉर हंट्रेंट इस एवरी यर सिंस टुदॉजन यह बस इतना इस गिवन प्रॉब्लम जिक एर था यह था था यह था यह था थाृब्लम सिटॉड यह था यह था रहते अगर्व बहुट्वम टॉण अच्टिसन व इंदिया श्य में अटन प्रॉब्लम कर umasब जूनुंडेड देस कि पने चिटिजन उप जंभवे सिर्व में पंसटिर इन्वाबु आज़ कि उंज्बवी क्यों चाहिए इन्वाप पजिथेएं Technology अए पिर यह नो दो ए मिलंए का मटरे ची कॉमड़े एंडिर्टी आ क्या बोलेंगे सर कंट्रोल मनेजमेंट इंडिया से होता है कि नहीं अल्ली और पाटली पाटली होता है सो सो दी कंट्रोल और मैंनेजमेंट इस पाटली प्रम इंडिया इंडिस के इस हुएव इस यह हुएव का रेसिदेंट बनने का पुराविशन था और वह हम लोग नहीं यहां पर फर्स्ट केस में प्रूव किया परदर यह अब सेम भार अरण ओर अरण और है कि नहीं हुएव और है मतब रिसीडेंट और अर अडिनार जीडेंट इसके लिए क्या करना है हुफ इस बस्टेड इन इन इर फृर। प्रदर कर NICK अवैन व आफ तु वरिफ्र आ सब्द्थ कर दित दूदर कर दित दित फॉच्छ, आप तु त, आपर ऑनोईियवगरर। ऑठार्वेगरर् हुफ इस तॉ-ड ज्य हमेस्ट, खर्नोर।। so resident and ordinary resident, and resident but not ordinary resident. if the karta, point to be noted, if the karta of HOF satisfy both the condition, सबस्क्रası Nazus आपके छॉप मेस्टमने सब्सकेशन और यह प्षस्टमने सीर्ट करेशन श्योम की acting ł changer प्ष्कों नहीं पार अभार हें जोनग था नादे में प्रेड क्भी श्युक्टार सर्ट। ये और हुआ कंभ स्टम प्युक्ट मंध Rick section 6 sub section 6 का दोनों रूल फुल्फिल करना होगा तर्ता वेच्व साथिस्पाइब बोद दी कंडिशन आप section 6 subsection 6 then only हुआ फेस आरो आर अधर्वाइस अब यह बताओ सर कंडिशन ने में रेस्डेंट तो हो चुका है है रो आरे ग्यार्नौ रहेल है ए लेसीदेंड इन की टू आउड ओफ तैंड प्रिवेर्च यख हमिएटली प्रिवेश्य यर세 डिन टौ आउड आउड टेंड प्रिवेश्यर इमेडियटली प्रिवियस यह तो इसके पिछला ठीक दस साल में दो साल उसको रेसिडेंट होना पड़ेगा रेसिडेंट होने के लिए करता को एक सो बिरासी दिन और साड़ तींस अपईशेट दिन का रोल फालो कर सकते हैं इसेडेंट का रूल सेक्शन सिक सब्सक्षण वान 25 दिन भारत में प्रिवियस यह में या फिर साट दिन प्रिवियस यह उसके पिछले चार साल में 365 दिन कोई भी रूल फुल्फिल हो जाए करता का तो फिर करता है रिचिदेंट बन जाएगा पॉइंट भी प्रेजंट इन इंडिया पर 730 देज इन सेवन प्रिविए सियर इमेडियतली विसीडिंग दी रेवियस यर ट्वीटिवण ट्रिक है तो हमारे गिवेन प्रॉबलेम में क्या हुआ यह देखना ज़रूरी है तेंदी गिवेन प्रॉबलेम क्या लगता है करता का क्या होगा लिकरता ओफ एच्व एच्व कर रहा है सर बोलो जिंबा बोई में रहता है हर साल सौ दिन भारत में आता है किलमी साथ जिंबा बोई में रहता है हर साल सौ दिन भारत में आता है क्या वो भारत का रेसिदेंट हो जाएगा इन दे गिबन प्रॉब्लम दे करता हुब ही चेर तर फेल्स तो सैटिस्फाई कंडिशन भी क्यों एक दम आखो देखी दीखरा है क्यों कि कंडिशन बी के लिए क्या था पिछले साथ साल में मतलब 21-22 हमारा प्रिवियस एर है उसके इमेडियेट साथ साल में अगर देखा जाए 2021-1920 18-19 17-18 16-17 15-16 14-15 13-14 12-13 11-12 10-11 देखे लिए तसर दसल वागी नहीं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस हो जाएगा दसल हो रहा है से तो मुटा मुटी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस इसमें से साथ एक दो तीन चार पांच छे साथ लेकिन वह हर साल सौ दिन करके आता है तो कितना होगा कि अधिन हंड़े है कि 700 वच्छे 700 हो रहा है तो कंडिशन भी तो फुल्फिल नहीं कर रहा है ना कि ना सब्सक्राइब होने के लिए दोनों कंडिशन फुल्फिल होना पड़ेगा दोनों में से कंडिशन होना है ना या तो पंडिशन भी फुल्फिल नहीं हुआ तो अगर भी फुल्फिल फुल्फिल हो जाता है किसी कारण से इसको भी नहीं होगा 100 दिन और पिछले चार साल में किसी भी दो दिन में नैसा देख लिएते साल में परिवियस यहर में पहला बाद 60 दिन रहना हुं थिक है 2021 22 exists हो जाएगा विफ्सकी पिछले चार साल में 3 858 दिन हो जाएगा 1 2 3 4 अ कंडिशन centuries fulfilled कर रहा है कि oluyoresz Stress condition ए but not B of section 6 of section 6 so HUF is ROR क्यार नौर R नौर ठीक है इस तरह से हुप का residential status calculate किया जाता है अब जो मैंने आपको बोला है अभी भी दो condition बागी है हमारे question में ठीक है प्रेदे को सर जो मैंने आपको बताया यहां पर इस तरह से format करके भी दिया है flowchart गुना के if the control and management of its affairs situated wholly or partly in India ठीक है अगर यह से है अगर नौ है तो है तो HUF is non-resident हो जाए अगर control management भारत से बिल्कुल नहीं होगा तो non-resident लेकिन अगर भारत से management होता है तो फिर आगे यह देखा जाएगा इस करता resident in India at least in 2 previous year out of 10 previous year preceding the relevant previous year plus यह जिस टें इंडिया for 730 days for more than during the 7 previous year relevant to previous year अगर यह है तो होगा अगर नो है तो होगा I hope कि अभी flowchart समझने में कोई दिक्कट नहीं होगा क्या बोलते हो क्या flowchart समझ में आ गया तो कहने का मतलब ही था कि अगर आप provisions को समझ पाते हो तो हर जबाब का सवाल का जबाब दे सकते हो ठीक है सर आज मैंने आपको ही आपको कराया और ही आपको करने के लिए दे रहा हूं illustrations 4 must try और मैंने जो questions अभी लिखाया मैंने जो questions अभी आपको लिखाया उसमें मैंने पहला question तो solve किया पर situation B और C solve नहीं किया यह भी home work है ठीक ठीक है तो B और C के हिसाब से बताइएगा कि वो resident resident तो हो गया पड़ और है कि आर नौर है यह आपको बताना है कि control management तो हो गया समझ में आ गया पतब resident तो है लेकिन आर और है कि आर नौर है यह B और C में जवाब देना है घर में try करोगे कि नहीं करोगे अरे करना तो पड़ेगा सर चार्टर बनना है है CS बनना है हां CMA बनना है practice नहीं करोगे तो कैसे होगा और यह वाला questions भी try करना मिस्टर ऑस्टरिया वाला जो है यह वाला questions illustrations phone का अचा बाकि जो दो questions ब्रेटली और इसका question अगर नहीं किया Canadian citizen का इसको भी try कीजिएगा और यह वाला questions भी please must try sir Mr. Anirut का इसका details नहीं मिला होगा आपको इसका details देना पुड़े है टीक है details इसका नहीं दिया मैंने यह details भी मैं दे दिता हूँ ऐसे यहां पर है notes के अंदर आप notes में भी एक बड़ चेक कर सकते हो illustrations 5 एक है resident and ordinary resident resident but not ordinary resident and non-resident income कर स्वोर्स की साब से आपको find out करना है कि उसका income count होगा भी नहीं होगा एक बड़ गो through कीजेगा अगर समझ में नहीं आएगा तो मैं next class में ऐसे भी बताऊंगा ठीक है मैं note share कर देता हूं आज आप लोग घर पे बैठके आप लोग घर पे बैठके यह जो जो questions मैं इनके बारे में बात करूंगा और एक बहुत इंड्रेस्टिंग कॉंसेप्ट है सर इंकम रिसीप्ट और डिम्ट रिसीप्ट इन इंडिया का इंडिया का क्या कॉंसेप्ट है यह मेरा नेक्स्ट क्लास का बिशह रहेगा ठीक है अब दिरे दिरे ही चल रहा हूं बस यतना अम्मीद करूंगा कि आप लोग का कॉंसेप्ट क्लियर हो आप लोग अच्छे से समझ पाई सीख पाई प्रोफेशनल एक्जाम पास करने का एक ही जरिया होता है सर नौलेज विट प्रॉपर कॉंसेप्ट और फिर भर में कॉंसेट के साथ प्रैक्टिस ठीक है तब ही जाके आप प्रोफेशनल एक्जाम कौन रुपता है सर बल्ले-बल्ले हो जाएगा ठीक है सर अज इतना ही है टाटा फिर सार बोलची एफिमेर ओप करकरा की पॉसिबल क्वेसशन्स पाट अट पाट अट की नहीं पास पर नल्यक्तिकां पाट अटुर॑ सेफिमेर पॉसिबल क्वेसिंस पाट अखिनấं की तोट वच नबल